तो यार realisation partners capital bank account, कितने कह रहे हैं कि भाई अगर बेसिक से थोड़ा सा ऊपर का भी क्वेश्चन आए ना हम कर लेंगे, बेसिक से थोड़ा ऊपर का भी क्वेश्चन आए ना हम कर लेंगे, मतलब अब उसमें कोई ब-, बहुत दुख दर्द नहीं है, अब वो हो जाएगा। एनीबॉडी? दो तीन चार मी आए हैं। गुड इवनिंग जैस्मिन। बस तीन बच्चे कर पाएंगे, बाकी कह रहे नहीं कर पाएंगे। स्ट्रेंज भाई, रिप्लाई करते रहो भाई, मुझे ना अपने सिस्टम पे विश्वास नहीं है। खैर आज मैं इसको साढ़े तीन बजे से चला के तो बैठा था, बाकियों को विश्वास नहीं है। ग्रेशु, रि-, आ, राशि, इन सबको विश्वास नहीं है। रिपीट बेटा, I am saying कि यार कितने बच्चों को लगता है कि अगर एक बेसिक क्वेश्चन आ जाए dissolution का तो हम उसको सॉल्व कर लेंगे <clears throat> without any दिक्कत, मतलब बेसिक से भी थोड़ा सा ऊपर वाले लेवल का क्वेश्चन हम कर लेंगे। हाँ भाई बताओ भाई। हाँ अच्छा, अब, अब बच्चों के आ रहे हैं मी, मी, मी। नाइस है यार। तो भी उसके बाद इतना बोलने के बाद भी चार बच्चों के मी आए, पहले तीन बच्चों के, अब चार बच्चों के, टोटल सात आठ बच्चों के मी आ गए। बहुत बढ़िया, शाबाश। ओके दीक्षा नहीं हो पाएगा बेटा, सोमी सौम्या नहीं हो पाएगा बच्चों, नाम लेना पड़ेगा बच्चों का। हम्म, चलो कोई बात नहीं, ये तो बोलने के बाद भी नहीं बोल रहे कुछ, हो जाएगा ना। हम्म, नाइस, चलो बढ़िया। तो आज हम लोग, यस सर ठीक है बेटा, तो आज हम लोग क्या करने वाले हैं, आज हम लोग क्या करने वाले हैं कि सबसे पहली बात, अगर एंट्री वाले क्वेश्चन आ गए तो हम उसको कैसे सॉल्व करेंगे, ठीक है। आज पंद्रह मिनट हम लोग dissolution करेंगे और उसके बाद हम लोग तकरीबन पंद्रह मिनट हम लोग डिबेंचर्स करेंगे and that's it for the day, ठीक है। पंद्रह पंद्रह मिनट का मैंने टाइम ले रखा है, वो हो सकता है बीस बीस मिनट हो जाए, लेकिन let's get started. बेटा जी दो प्रकार के क्वेश्चंस आते हैं, एक होता है हमारे पास पॉइंटर वाले क्वेश्चंस। एंट्रीज में दो प्रकार के क्वेश्चंस आ सकते हैं, एक तो है पॉइंटर वाले क्वेश्चंस। तो अगर हम लोग कभी भी कुछ बात करेंगे ना तो हम लोग ये बोल देंगे पॉइंटर वाला क्वेश्चन है, फुल फ्लेज क्वेश्चन। जैसे इसमें पॉइंटर वाले क्वेश्चन में, एक मिनट, हाँ पॉइंटर वाले क्वेश्चन में क्या है, जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें point number A, point number B, point number C, point number D, चार पॉइंट दे रखे हैं, इसकी चार एंट्री करनी है हमें, बस हो जाएगा दोस्तों। यस और नो, पॉइंटर वाले क्वेश्चंस हो जाएंगे दोस्तों, चार पॉइंट दे रखे हैं, इसकी मुझे चार एंट्री करनी है सिर्फ। जल्दी बताओ भाई, यस और नो। अभी एंट्रीज देख लेंगे लेकिन इसमें सिर्फ एंट्रीज करनी है, ठीक है। नाइस नाइस। और एक टाइप, इस टाइप के क्वेश्चन को हम लोग कहते हैं फुल fledged question. एक होता है हमारे पास फुल फ्लेज्ड क्वेश्चन, जहाँ पर मेरे पास पूरा का पूरा क्वेश्चन वैसे ही और बस लास्ट दे रखा है pass necessary journal entries dissolution of. एक तो है पॉइंटर वाले क्वेश्चंस और एक है फुल। पहले बात करते हैं जरा पॉइंटर वाले क्वेश्चन। पॉइंटर वाले क्वेश्चंस ना कुछ बेसिक अजम्पशंस है। सॉरी, पॉइंटर <clears throat> वाले क्वेश्चन की ना कुछ बेसिक अजम्पशंस है। सबसे पहली अजम्पशन है कि सारे के सारे एसेट्स को और लायबिलिटीज को आप ये अज्यूम करेंगे कि आपने रियलाइजेशन में ट्रांसफर कर दिया। अगर आप समझ गए तो यस लिख दो, नहीं समझे तो आर फॉर रिपीट लिख दो, मैं रिपीट कर दूँगा। समझ गए तो यस लिखो, नहीं समझे तो आर लिख दो, मैं रिपीट कर दूँगा। ओके, कुछ बच्चे समझ गए हैं, नाइस। रिपीट किसी ने नहीं बोला है, प्रगति ने बोल दिया, बता देता हूँ, ठीक है बता रहा हूँ। राधे ने भी कहा है। पॉइंटर वाले क्वेश्चन में एक बेसिक फंडामेंटल अजम्पशन है कि सारे के सारे एसेट्स और लायबिलिटीज आप रियलाइजेशन में ट्रांसफर कर चुके हैं। Pragati and Radhe, is it clear? Delhi 2016 का क्वेश्चन है दोस्तों, ऐसा भी नहीं है कि मैंने बनाया, दिल्ली 2016 का क्वेश्चन है, ठीक है। आपको दे रखा है एल और एम हमारे पास पार्टनर्स है, टू इज टू थ्री हमारी रेशियो है, और फर्म ने after transferring all the assets and liabilities to realisation account, अगर ये लाइन ना दे रखी होती तो भी मैं सेम अजम्पशन रखता, यस और no. After transferring the assets and outside liability, अगर ये लाइन ना दे रखी होती तो भी मेरी अजम्पशन सेम रहती, यस और नो एवरीबॉडी? यस, यही रहती, ठीक है। आइए जरा समझते हैं। A creditor for rupees एक लाख चालीस accepted machinery valued at एक लाख अस्सी and paid and paid to the firm rupees चालीस हजार। रजिस्टर्स में एंट्री करिए दोस्तों इस पॉइंट की, रजिस्टर्स में एंट्री करिए प्लीज। एंट्री करके एक बार डन लिख देना, सिर्फ पॉइंट नंबर एक ही दोस्तों। क्रेडिटर एक लाख चालीस एक्सेप्टेड मशीनरी एट एक लाख अस्सी and paid the firm rupees forty thousand. Can I have some dones, please? Rashi done, nice. Som-, Soumya done, nice. Krishika, Muskan, very good. Priyanshi, Naman, Nancy, Diksha, Devika, nice. दो तीन बच्चे और डन लिख दो बस जल्दी से। सोमी, सात्विक, दीक्षा, अरे बस बस बस, प्रगति, अमन, आशी, झलक, वैभव, बहुत बढ़िया, नाइस। ध्यान से देखते हैं दोस्तों, बहुत सिंपल सा पॉइंट है। तेजस्वी, नाइस। ए पार्ट की जो एंट्री है that is cash to realisation चालीस हजार, चालीस हजार। जितने बच्चे सही थे एक बार मी लिख दीजिए प्लीज। जितने बच्चे सही थे एक बार मी लिख दीजिए please. Very good, very good.
वेरी गुड जितने बच्चे गलत थे, लेकिन अब वो समझ गए, एक बार यस लिख दो यस लिख दो या वाई लिख दो। जितने बच्चे गलत थे it's okay to be wrong ठीक है? जितने बच्चे गलत थे और वो समझ गए, एक बार यस लिख दीजिए। Very good Radhe. Anybody else very good Jhalak, ठीक है। नाइस वेरी गुड रिशा ठीक है नाइस कई बच्चे समझ गए हैं। अगर आप में से कोई एक्सप्लेनेशन चाहता है, मैं भी एक्सप्लेन कर देता हूँ, ध्यान से सुनिए। Very very good Vaibhav. Everybody एक एक लाख चालीस हज़ार का क्रेडिटर एक अस्सी की मशीनरी लेके चला गया, क्या इसकी कोई एंट्री होगी? यस और नो एक चालीस का क्रेडिटर एक अस्सी की मशीनरी लेके चला गया, इसकी एंट्री होगी यस और no obviously no liability taking over an asset last class में किया भी था। और उसने आपको चालीस हज़ार पे कर दिए, पैसा आ गया कैश डेबिट रियलाइजेशन क्रेडिट जितने बच्चों को अब समझ आए, एक बार यस लिख दो। जितने बच्चों को अब ये वाला पॉइंट समझ आए, एक बार यस लिख दीजिए, मुझे पता तो चले कि कौन कौन थे। जितने बच्चों को अब ये वाला पॉइंट समझ आया है प्लीज़ यस लिख दीजिए दोस्तों। ओके, ऐसा कोई भी नहीं है, इसका मतलब है सभी को पहले से ही समझ आ गया। बहुत बढ़िया, शाबाश, सिंपल सी बात है। यार अगर अब मैं आपसे ये ना लास्ट वाली लाइन अगर मैं काट दूँ, लास्ट वाली लाइन अगर मैं काट दूँ, क्रेडिटर ऑफ़ एक लाख चालीस हजार एक्सेप्टेड मशीनरी फॉर एक ऑफ़ एक लाख अस्सी हजार रुपए और बाकी कुछ भी नहीं दे रखा, तो क्या इसकी एंट्री कुछ होगी? जल्दी बताओ, क्या इसकी आपको एंट्री होगी? नो एंट्री, नो एंट्री, इश्क दी गली विच नो एंट्री। हाँ, ओ Raghav hashtag no entry, nice है यार, नो एंट्री, ठीक है, कूल। सेकंड क्वेश्चन, अच्छा सेकंड क्वेश्चन में ना, अच्छा ये ना दिल्ली 2016 में क्वेश्चन आया था, चार नंबर का, इसका मतलब हर एक पॉइंट एक नंबर का है, ठीक है। सेकंड पॉइंट ना मुझे ना एक इमोजीज के साथ आपका रिएक्शन चाहिए, ठीक है, एक इमोजी के साथ कि भाई ये वाला पॉइंट देखकर जो आपके अंदर फीलिंग आ रही है ना वो मुझे इमोजी के थ्रू चाहिए मुझे। हाँ जी, तो एक बार जरा पॉइंट नंबर बी दोस्तों, पॉइंट नंबर बी, हाँ अच्छा इमोजी तक सुन ली थी, नाइस नाइस नाइस, और उसी के उसी में धप्पा हो गया, उसी में धप्पा हो गया, ठीक है। मुझे एक बार दोबारा चाहिए एक इमोजी के थ्रू मुझे आपका, हाँ, डेली रिचुअल हो गया, <laughs> रिया भारद्वाज कह रही है डेली रिचुअल हो गया ये, ठीक है, ओके। तो मतलब एक नंबर का क्वेश्चन है ये, ठीक है, बोर्ड में ये एक नंबर का क्वेश्चन दिया है। अ सेकंड क्रेडिटर तीस हजार रुपए accepted machinery of value of अट्ठाईस हजार in full settlement of of this claim. मुझे आंसर नहीं चाहिए, मुझे एक इमोजी चाहिए आपका यार। एक नंबर का ये बोर्ड में क्वेश्चन आया था, फिर लोग कहते हैं बोर्ड का पेपर मुश्किल आता है।
बताओ भाई। इमोजी ढूंढ रहे हैं सबके सब। ओ यार कौन सी इमोजी डाले यहाँ पे? कोई सी भी डाल दो यार। एक राशि ने ओके आग ना <laughs> तेजस्वी का मस्त था। ठीक है दीक्षा बढ़िया बढ़िया बढ़िया। नाइस है यार बहुत बढ़िया। भाई सिंपल सी बात है बी की है no entry obviously no entry है यार। नो एंट्री लिखना पड़ेगा। एग्ज़ाम में ये मत कराना एग्ज़ाम में ये मत कराना कि चल भाई ठीक है छोड़ मैं एंट्री वेंट्री नहीं लिख रहा। ठीक है मैं एंट्री वेंट्री नहीं लिख रहा मैं। ठीक है एंट्री आपको लिख के आनी है। No entry exactly Deepan Deepanshu gift का पैकेट दिखा रहा है। नाइस यार नो एंट्री चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों सी ठीक है हाँ वैभव नोटियल देख लिया मैंने तो no entry nice C point देखते हैं जरा दोस्तों, ध्यान से सुनिएगा। तो ऐसे क्वेश्चन भी आते हैं एग्ज़ाम्स में, ठीक है सिंपल सा straight forward a creditor of rupees सत्तर हज़ार accepted thirty thousand in cash and investment of the book value of forty five thousand क्या इन्वेस्टमेंट की एंट्री होगी? अब इमोजी नहीं, अब आंसर देना। क्या इन्वेस्टमेंट वाले की एंट्री होगी? जल्दी बताओ। नोप्स नहीं होगी। और उसके बाद आपने क्रेडिटर को पे कर दिया है रियलाइजेशन टू कैश तीस हज़ार तीस हज़ार। आप क्या चाहते हो दोस्तों? और ये पॉइंट नंबर डी आप क्या चाहते हो? अब आपके एग्ज़ाम में फुल फ्लेजेड क्वेश्चन आए या पॉइंटर वाले? फुल के लिए एफ़ लिख दो पॉइंटर के लिए पी लिख दो। फुल फ्लेजेड वाला है पॉइंटर बेटा पॉइंटर आ जाए पाँच, ठीक है? ऑब्वियसली अच्छा आप एक बात बताओ, ये क्वेश्चन कितनी देर में खत्म किया जा सकता है? मैं अभी फॉर्मेट को इंक्लूड करते हुए कह रहा हूँ। फॉर्मेट को इंक्लूड करते हुए ये क्वेश्चन कितनी देर में कर लेना चाहिए? अब फॉर्मेट यार एक मिनट में बनेगा। मैक्सिमम दो से तीन मिनट में। मैक्सिमम दो से तीन मिनट में। भाई, उससे ज़्यादा का क्वेश्चन नहीं है ये। ठीक है? उससे ज़्यादा का क्वेश्चन नहीं है। दो तीन मिनट मैक्सिमम। लास्ट वाला है dissolution लॉस ऑन dissolution हो रहा है तो एंट्री हो जाएगी एल एम टू रियलाइजेशन चार हज़ार बढ़ जाएगा टू इज टू थ्री के रेशियो में। आई बिलीव दोस्तों इसमें कोई दिक्कत परेशानी वाली बात नहीं है। दिस क्वेश्चन इज डन बात करते हैं अब जरा फुल फ्लेज्ड क्वेश्चन की। और ध्यान से सुनना दोस्तों, ये क्वेश्चन मेरे दिल के बहुत करीब है। जनरली इसके पीछे एक स्टोरी चल बता ही देता हूँ। 2012 में मेरे पास एक स्टूडेंट था, उसका नाम था Kshitij K S I T I J 2012 तब 10 साल हो गए हैं, उसका नाम था क्षितिज। और we know the story Riya Khanna को कैसे पता? तुम आई थी क्या?
I don't know, ठीक है। तो मेरा एक स्टूडेंट था क्षितिज, ठीक है, उसके accounts में आए थे 95 मार्क्स, ठीक है, और उसके पेपर में वाला क्वेश्चन आया था। अब वो सीए बन चुका है, सीए क्षितिज है वो, और वो हमारे सारे के सारे सीए का काम वही संभालता है, ठीक है, मतलब, अ, प्रीमियर का, Offclasses का, श्रीनिवास के जीएसटी का काम, इनकम टैक्स का काम, अकाउंटिंग का, अकाउंटिंग तो खैर मैं करता हूँ, लेकिन उसके अलावा बाकी सारा का सारा काम क्षितिज संभालता है आजकल, ठीक है। मुझे क्यों याद है, क्योंकि ये एक लौता क्वेश्चन था जो क्षितिज गलत करके आया था और इसमें उसको एग्जाम में एक नंबर मिला था, 6 में से एक नंबर, इसका मतलब है बाकी उसका सारा पेपर सही था, ठीक है। तो he could have been my first 100 वाला स्कोर 10 साल पहले, but however he missed it out, ठीक है। अब मैं आपके साथ ना एक जनरल बात डिस्कस कर रहा हूं, उसके बाद हम लोग क्वेश्चन में आएंगे। आपके सामने क्वेश्चन है, संजय समीर पार्टनर्स हैं, टू इज टू थ्री हमारी रेशियो है, बैलेंस शीट बैलेंस शीट सब दे रखी है, फर्म जो है वो डिसॉल्व हो रहा है। पहला पॉइंट है Sanjay agreed to take over land and building तीन लाख पचास बाय पेइंग कैश। संजय एक पार्टनर है दोस्तों, आप एक बात बताइए, इसकी एंट्री उन्होंने एग्जैक्टली एग्जैक्टली राघव एग्जैक्टली, ठीक है जी, ध्यान से सुनिएगा दोस्तों। संजय जो है, अच्छा इसकी एंट्री क्या होगी, संजय टू रियलाइजेशन होगी या कैश टू रियलाइजेशन? संजय के लिए एस लिख दो, कैश के लिए सी लिख दो। संजय टू रियलाइजेशन होगी या कैश टू रियलाइजेशन होगी? Can I have some answers please? Sanjay partner है, लेके जा रहा है बाय पेइंग कैश। सोमी गलत जवाब बेटा, कैश के नाम से होगी। Very good answer Somi, got it बेटा, बाय पेइंग कैश। ऐसा एक पॉइंट हमने याद है हमने करा था वो एन वाला और जी वाला, कि भाई एन को बेचा है जी को बेचा है, याद है ऐसा एक पॉइंट? दो तीन बच्चे यस बोल दो अगर याद है तो। एन जी कैश नहीं देगा, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। मुस्कान आपने सर बोला था, कुछ पूछना है बेटा आपको? कूल है यार, बाकी बच्चों को याद आ गया। मुस्कान कुछ पूछना है बेटा आपको? इफ ओनली, अच्छा आ, मुस्कान ने एक सवाल पूछा है, बच्चों आप लोग उसका जवाब दीजिएगा। उन्होंने कहा है कि सर अगर ये होता Sanjay is taking over land and building तीन हजार पांच सौ बाय पेइंग कैश नहीं दे रखा होता, अब क्या आता, सी आता या एस आता? खैर मुस्कान इसका जवाब आपको भी पता है, ठीक है, ऑब्वियसली बात है, ऑब्वियस सी बात है, ठीक है Muskan got the answer, nice, ठीक है। लेकिन फिलहाल, लेकिन फिलहाल यहां पर बाय पेइंग कैश है तो आपकी entry is this S Sanjay to realisation. उसके बाद sorry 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 cash to realisation. उसके बाद एक मिनट, उसके बाद जो मेरी अगली एंट्री है दोस्तों, please have some attention. Stock was sold for नब्बे हजार, entry is once again cash to realisation नब्बे हजार नब्बे हजार, और फिर creditors accepted debtors in full settlement, इसकी है नो एंट्री।
आप लोग भी क्या यही करके आते यस और नो पहले तो ये बताओ, क्या आप लोग भी यही करके आते भाई पहले की एंट्री दूसरे की एंट्री तीसरे की एंट्री यस और नो आपको एंट्री बोल रहे pass journal entry at the time of dissolution yes और नो यस नमन नो कह रहा है, राशि यस कह रही है। बताओ भाई बताओ भाई। नो ओहो स्मार्ट बच्चे बैठे हुए हैं यहाँ पे, ठीक है? नाइस उसने एक छोटी सी ट्रिक मिस कर दी जो ऑब्वियसली राघव ने पहले भी बता दी थी। लॉस या प्रॉफिट नमन कह रहा है, सर लॉस या प्रॉफिट भी बचा हुआ है। भाइयों और बहनों, भाइयों और बहनों, अगर आपसे बोला जाता है कि भाई आपको Dissolution की एंट्री पास करनी है ladies and gentleman the first entry would be realization account debit to land and building तीन लाख टू स्टॉक एक लाख टू डेटर्स एक लाख पचास हज़ार टोटल आ गया पाँच लाख पचास हज़ार। कितने बच्चे समझ गए कि ये फ़र्स्ट एंट्री किस चीज़ की करी है मैंने? एक बार मी लिख दीजिए। कितने बच्चे समझ गए फ़र्स्ट एंट्री किस चीज़ की हुई है? ठीक है? वेरी गुड वेरी गुड और आप में से कितने बच्चे यही फ़र्स्ट एंट्री करते? बोर्ड का प्रेशर पहली बार आपके सामने क्वेश्चन आया है, एक बार यस लिख देना, यस मैं तो यही करता या करती। एनीबॉडी? राघव आपने तो खैर बोल भी दिया था। वेरी गुड चलो कोई तो है। यस दो चार बच्चे यस कह रहे हैं nice I believe first entry clear है, ठीक है जी। सेकंड एंट्री है तो उसने क्या करा, उस गधे ने सिर्फ़ इनकी एंट्रीज करके आए, इसीलिए उसको एक नंबर मिला था, इसलिए उनको एक नंबर मिला था, और उसके बाद मतलब बाकियों के उसको मार्क्स नहीं मिले। मैं एक बार ये वाला क्वेश्चन आपको करके दिखा देता हूँ। सेकंड एंट्री क्या होगी भाई, क्रेडिटर्स के ट्रांसफ़र की एंट्री होती है creditors account debit to realisation, एक लाख पाँच हज़ार, एक लाख पाँच हज़ार, दो एंट्रीज हो गई। थर्ड एंट्री आपकी है वर्कमैन कॉम्पनसेशन फंड है आपके पास, आपको उसको डिस्ट्रीब्यूट करना है दोस्तों। पार्टनर्स हैं संजय और Sameer, two to three ratio है, Sanjay Sameer. Workman compensation fund to Sanjay को मैं एस वन कह रहा हूँ, समीर, चलो संजय समीर, एक लाख बटेगा चालीस हज़ार और साठ हज़ार रुपए में। तीन एंट्रीज हो गई हैं दोस्तों। उसके बाद अगर मैं आगे बढ़ता हूँ, देखिए ऐसे ना जब मैं सिर्फ़ मैं ही बोल रहा होता हूँ मुझे बहुत बोरिंग सा लगता है और मुझे लगता है बच्चे पता नहीं क्या कर रहे हैं, लेकिन ये इतना आसान है, मुझे ऐसा लगता है कि मुझे ये आपके साथ डिस्कस ही नहीं करना, मैं मैं सीधा एंट्रीज कर सकता हूँ। क्या इतना ट्रस्ट कर सकता हूँ कि आपको सारी चीज समझ आ रही है फिलहाल? इतना ट्रस्ट कर सकता हूँ ना कि सारी चीज आपको समझ आ रही है, क्योंकि मैं जनरली ऐसे कराता ही नहीं हूँ कि मैं लिख रहा हूँ बच्चा सिर्फ़ देख रहा है। नहीं, स्कूल है यार।
नंबर अब जाके जब ये सारे, अब जाके ये वाली एंट्री होगी cash account debit to realisation, और इन दोनों को फर्स्ट पॉइंट और सेकंड पॉइंट को आप मिक्स करके लिख सकते हैं, चार लाख चालीस हजार, चार लाख चालीस हजार। उसके बाद पॉइंट नंबर सी की कोई एंट्री नहीं होती, उसमें नो एंट्री नहीं लिखना आपको। अगली पांचवी एंट्री होगी रियलाइजेशन प्रॉफिट या लॉस की। एक बार गॉट इट अगर है तो यस लिख दो, समझ गए? रियलाइजेशन प्रॉफिट की एंट्री होगी, यस और नो? यस और गॉट इट, नाइस। और ये वाला हम कैसे सोचेंगे, आपको याद है रिटायरमेंट के टाइम पर मैंने आपको समझाया था रीवैल्यूएशन प्रॉफिट या लॉस कैसे कैलकुलेट करना है। जितने बच्चों को याद है वो एक बार यस लिख दो कि रीवैल्यूएशन के टाइम पर मैंने आपको कैसे सिखाया था। जितने को याद नहीं है कोई बात नहीं, मैं आपको अभी सिखा बताऊंगा, लेकिन जितनों को याद है very good, very good, nice. <clears throat> तो सबसे पहली बात वो सिंपल सी बात है, रियलाइजेशन के डेबिट और रियलाइजेशन के क्रेडिट कैलकुलेट कर लो। रियलाइजेशन का डेबिट है पांच लाख पचास हजार। अगर आप क्रेडिट की बात करें, रियलाइजेशन का क्रेडिट है एक लाख पांच और चार लाख चालीस, टोटल आ गया पांच लाख पैंतालीस, four lakh forty five thousand. Debit है फाइव लाख फिफ्टी, क्रेडिट है फोर लाख फोर्टी फाइव। तो कौन सा क्या बैलेंस बचा? डेबिट बचा, क्रेडिट बचा? पांच हजार बचा, सबको पता है। डेबिट बचा है फिलहाल, क्रेडिट बचा है। ये जवाब मुझे प्लीज बहुतों से चाहिए तो ही मैं कॉन्फिडेंटली आगे बढ़ पाऊंगा, नहीं तो मैं कॉन्फिडेंटली आगे नहीं बढ़ पाऊंगा। पांच पचास का डेबिट, फाइव फोर्टी फाइव का credit, good answer, good answer, good answer. Debit बचा है पांच हजार का, तो खत्म करने के लिए हम लोग रियलाइजेशन को क्रेडिट कर देंगे पांच हजार से, और संजय एंड समीर को हम लोग डेबिट कर देंगे दो हजार रुपए और तीन हजार रुपए से। लास्ट एंट्री, संजय और समीर कितना पैसा लेके जा रहे हैं, ठीक है, संजय और समीर कितना पैसा लेके जा रहे हैं। I need a volunteer for, चलो आप ही लोग बताओ, अगर संजय डेबिट हो रहा है प्लस होगा कि माइनस होगा? अगर संजय डेबिट हो रहा है तो प्लस होगा कि माइनस होगा? बताओ बताओ बताओ। माइनस, गुड आंसर। और अगर संजय क्रेडिट हो रहा है तो प्लस होगा, सबको पता है। संजय का फिलहाल बैलेंस दे रखा यार, आ, क्या नाम है, राधे, एक बार माइक ऑन कर बेटा, राधे।
हाँ सर।
हाँ भाई संजय यार, आ, आ, राधे यार, संजय का फिलहाल बैलेंस कितना है?
दो लाख।
दो लाख। यहां पर संजय क्या हो रहा है?
यहाँ पे क्रेडिट हो रहा है, बढ़ेगा चालीस।
बढ़ेगा, कितना हो गया?
दो लाख चालीस हजार।
दो लाख चालीस। और यहां पर क्या हो रहा है?
माइनस हो रहा है।
कितना?
Two lakh thirty eight thousand.
Two lakh thirty, मतलब मुझे संजय को कितना पे करना है?
दो लाख अड़तीस हजार।
उसकी एंट्री क्या होगी?
संजय टू
लिख दिया अब तो मैंने, संजय टू कैश टू थर्टी है, ठीक है। यार एक काम कर, समीर का आ, मतलब thank you thank you so much Radhe. समझ गया ना तू राधे?
हाँ हाँ।
हाँ कूल है बेटा। आप लोग मुझे बताओ कि भैया समीर का कितना होगा? संजय का तो हो गया, आप मुझे बताओ समीर का कितना होगा। जवाब चाहिए मुझे जल्दी से। Sameer very good Muskan very good Rashi. भाई जल्दी भाई। बस पाँच छह बच्चे समझे हैं क्या बस? 357 357 बहुत बढ़िया। Three lakh fifty seven thousand यहाँ पर इसका टोटल आ गया। Is it easy yes और नो इज इट इजी दोस्तों? यस और नो ठीक है?